के गाइज वेलकम बैक टू माई चैनल अनुए स्पेशल एंड ब्लॉक्स मैं हूँ आपकी अनुए आज मेरे किचन में स्पेशल डिस है पॉम प्लेट और इसकी रेश्पी मैं आपके साथ सेयर कर रही हूँ आप लोग देखिए और बताएए कोमेंट स्रेक्शन में की कैसी बनी है हमारे पास चार पॉम प्लेट फिश और इसे चीरा लगा लेंगे चीरा लगाने से यह होता है कि जल्दी से मेर्नेट हो जाता है इसे मैं अच्छे तरह से धो ली हूँ दो के इसे एक प्लेट में रखी हूं इसमें थोरी सी मेर्नेट करेंगे हम लेमन जूश, शॉल टॉर्मेरिक पाउडर और रेट चिल्ली पाउडर से ताकि यह जल्दी से मेरिनेट हो जाए और पकने में असानी हो तो इसे पहले हम हाफ मेरिनेट करेंगे इसके बाद हम लेंगे दो टेबलेश्पून दही उसमें हम डालेंगे थोरी सी हल्दी हल्दी पाउडर इस वाद द पाूडर के यृज़ी पाउडर यृज़ी डालेंगे तो हमपले डालेंगे समय ठीक लेमन and बिल्स परफेकं हमääउड लयेमन जिष नंदाल पछेंगे में जोड़ीं आलेंगे और य दॉड़ीं में धीक दाल को हम अच्छे से हमारे फिष में मेरनेट हो जाए जाए इस लिए सब्सक्राइबर दिख रहा कि मेरनेट करने बाद अच्छे सारे फिष को मेरनेट कर लाएफ लिए जा अच्छे से फिल भी करना है ताकि अंदर तक अच्छे से मेरिनेट हो जाए और इसे हम 20 मिनट के लिए फ्रीज में रख दिये हैं अब मैं फ्रीज इसे बाहर निकालती हूं और पैन मेरी गैस पे चड़ गई है तो अब इसे हम फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाल बची है वह भी अच्छे से मेरिनेट हो जाए अंदर फिस में चली जाए अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी से कुकुंग आयल बिल्कुल थोड़ी डालेंगे क्योंकि हम बहुत स्लो फराई करने वाले हैं तो ज्यादा डालने की जोरत नहीं है थोड़ी थोड़ी करके हम चाहलेंगे क्योंनेट च्चेरे में मसाले को फील करेंगे तकी मसाले अंदर तक जाए टेस्ट अंदर तर जाए तभी तोदोimiz की पॉंप्लेट की अच्छे से घाने में देश्टी लगेगी मैं तो हमेशा नहीं मनाती हूं कभी कभार ही मनाती हूं और देखिए बहुत अच्छे तरह से इसे फिल कीजेगा और बिल्कुल स्लो उसे फ्राइ करना है पैन से और डालने के तुरंत बाजी से हम पलाट देंगे ताकि आयल पूरे फिस में अच्छे से चला जाए और दीरे दीर अब कैसी दिखती है तो खाने के बाद नहीं पता चलेगा तो यह और हम दो तरीके से फिश मनाने वाले टू फिस में विदाउत रावा का बनाई हूं और टू फिस में रावय के साथ मनाऊंगी तो एह मैं एक बाल में रावा ले लिया है और इसे मैं फिस को कोटिंग करू कैसे में फिल कर रहे हूं फिर उस पर से कोटिंग कर रहे हूं रावा कोटिंग तो मुझे तो दोनों तरह से पसंद है तो मैं दोनों तरह से अलग-अलग बनाई हूं दो दो फिश चार फिश थे मेरे पास तो दो मैं विदावत रावा का बना ली और यह डावे के साथ बना आज समय तक्रेश्टपाकार प्राइब मेर तो नषमनाचिकर में टकते में पर रहे हैं में पहले हैम न में तक दूद आज़ारीigent कैसे फिर में देखा ज़़ा पैन में दूसरा उलग लिपाष्टपाव मैं पालि वार प्रवा की तूर games में नहीं आता है केवल फिस काता है इसमें थोरी रवा की भी टेस्ट आ जाती है बर कोई बात नहीं हम दोदो तरह से खाएंगे यह देखिए सारे फिश मेरी बन के तयार हो गई है आपको कौन सी फिस रग अच्छी लग रही है रावे वाली यह विदावत रावे वाली मुझे क अगया बिश्टबन के तो तयार है और अब मैं शे कर रहे हूं शर्व शर्वन बहुंच प्लेट इड़ि कर रही हूं इसमें मैंने का तयार किया है और भून कर जह कि अन्ट अवर लेमन-लेमन से इसकी खक्रती खक्रती और स्पैसी टेस्ट अच्छी लगती तो यहां पर भूना तियार किया है तो पोहे क्या भूने के साथ पॉम्पलेट अच्छी लगेगी तुम्हें चलिए अपना पॉम्पलेट इंच्वाए करने आप पिलेज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए कोमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूले टेक क्यार